Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज के मैं इस वीडियो में लेके आया हूं कि कैसे हम अपने आ, मतलब ऑर्गेनाइजेशन में या किसी भी जिस कंपनी में हम काम कर रहे हैं, अगर वहाँ पे हमको बोला जाता है कि एक लैपटॉप है जिसमें हमको डेडिकेटेड मीटिंग चलानी है और उसको आप नेटवर्क में पॉलिसी लगाइए कि कोई भी आईएसपी डाउन हो लेकिन उसको 100% बैंडविड्थ मिले, तो उसके लिए कुछ पॉलिसी होती है जिसको हमको कॉन्फ़िगर करना पड़ता है, तो उसको हम बोलते हैं एस डी वैन। तो एस डी वैन हम कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं, पर्टिकुलर किसी एप्लीकेशन को अलाउ करना है या वेब सफरिंग करना है, डेडिकेटेड करना है और ये डाउन ना हो, पूरे नेटवर्क में सबसे फर्स्ट प्रेफरेंस उसी चीज को मिले, मतलब उसी रूल को मिले, तो उसके लिए कुछ टूल्स होते हैं जिसको हम आज इनेबल करने वाले हैं इस रूल में। तो सबसे पहले गाइज आपको अपने फायरवॉल लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको राउटिंग में आना है, आपको राउटिंग में आना है। जैसे आप राउटिंग में आएंगे तो आपको यहाँ पे S D WAN policy routing option आएगा, आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, अब यहाँ पे आपको ऐड बटन का ऑप्शन दिखेगा, आपको ऐड बटन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे मैं ऑलरेडी मैंने एक बना रखा था, मैं यहाँ पे आपको वापस रिफ्रेश करूं, जूम एला, जूम अलाउ डेस्कटॉप, ये हमारा एक डेस्कटॉप है जिसमें हम ना जूम अलाउ कर रहे हैं, मतलब हमारी मीटिंग चल रही है उस पर हम चाहते हैं कि हमारे मीटिंग 24/7 जब भी चले, मतलब हमारी बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है और हमारा इंटरनेट बीच में डाउन हो, मतलब हमारा इंटरनेट की स्पीड डाउन हो लेकिन ये प्रॉपर चलते रहे, इसको कोई प्रॉब्लम्स ना आए, तो उसके लिए हमने यहाँ पर हमने बना दिया, डिस्क्रिप्शन में रख दिया अलाउ जूम। अब यहाँ आपके इनकमिंग इंटरफेस और यहाँ पे कुछ नहीं करना। आप सोर्स डिवाइस, सोर्स नेटवर्क में आप देखिए यहाँ पे आप पर्टिकुलर एक डिवाइस रख सकते हैं, पूरा नेटवर्क ऐड कर सकते हैं, डिपेंड्स ऑन your requirement. अब हम क्या करेंगे, हमें एक ही डिवाइस हमें ऐड करना, हम बहुत सारे डिवाइस को ऐड करना आते हैं, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, मीटिंग डेस्कटॉप रख देते हैं। हमने एक डेस्कटॉप के लिए आप नेटवर्क कर सकते हैं। अभी हम इसको आईपी देते हैं 29, इस डेस्कटॉप का आईपी है और इसको हमने सेव कर दिया। अब हमने यहाँ पे सेव किया डेस्कटॉप के लिए, हमने यहाँ पे पॉलिसी रखा मीटिंग डेस्कटॉप। अब यहाँ पे हमसे एप्लीकेशन पूछ रहा है कि कौन सा एप्लीकेशन आप इस, इस डेस्कटॉप को चलाना चाहते हैं जिसको डेडिकेटेड करना है आपको। तो हम यहाँ पे इसको क्लिक किए। अब यहाँ पे हम जाते हैं क्रिएट न्यू करते हैं। क्रिएट न्यू करेंगे तो पर्टिकुलर अब यहां से हमसे पूछ रहा है कि हम यहां पे नाम देते हैं zoom application allow, zoom application में किया। अब यहां से हम, ये हम एप्लीकेशन कैटेगरी में आ गए। हम आप फायरवॉल चलाते होंगे तो आप देख सकते हैं कि ये मैं एप्लीकेशन में डायरेक्ट आ गया हूं। तो अब यहां से हम क्या करेंगे, फिल्टर कर लेते हैं। हम यहाँ पे जूम सर्च कर लेते हैं, क्योंकि हम इस मीटिंग वाले लैपटॉप में चाहते हैं कि सिर्फ हमारा जूम, जूम चलता रहे, उसको कोई रिस्ट्रिक्शन ना हो। तो हमने जूम यहाँ पे सिलेक्ट किया, जूम मीटिंग्स, यहाँ पर हमने चेक बॉक्स किया, सेव कर दिया।
तो ये सेव हो गया। अब हमारा जूम अलाउ हो गया। अब हमारा क्या हुआ, हमने एक रूल बनाया, हमने यहाँ पे एक कंप्यूटर का आईपी एड्रेस रखा जिसको हम चाहते हैं अलाउ करना, हमने उस लैपटॉप का यहाँ पे सेव कर दिया। अब यहाँ पे हमने एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लिया कि इस, इस डेस्कटॉप लैपटॉप पे हमको जो एप्लीकेशन चलाना हमको, हमने वहां पे यहाँ पे एप्लीकेशन फिल्टर में जाके ऐड कर दिया। अब यहाँ पे हमसे राउटिंग पूछ रहा है कि आपको राउटिंग कैसे करानी है। अब हमने यहाँ पर रखा आईएलएल हमको पहले चाहिए, एयरटेल चाहिए, सेकंड नंबर पे जो हमारा गेटवे डाउन हो तो जियो आ जाए। अब ये पूरे नेटवर्क में सबसे फर्स्ट प्रेफरेंस इसी को जाएगा। पूरे नेटवर्क में कोई कितना भी बैंडविड्थ का, लेकिन सबसे ज्यादा बैंडविड्थ इसी को ही मिलेगा। अब हमको कुछ नहीं करना है। अब हमने यहां पे इतना किया, अब हम इसको कर देंगे सेव। अब सेव कर देंगे। अब जब हम इस डेस्कटॉप पे जाएंगे, ये जूम वाले जो आईपी हमने दिया था 29, इस डेस्कटॉप पे जब जाएंगे, जब हम लॉगिन करेंगे तो वहां पे ना जब हम चलाएंगे तो वहां पे सिर्फ जूम ही चलेगा और कुछ नहीं चलेगा, और जूम डेडिकेटेड चलेगा, क्योंकि हमने पर्टिकुलर जूम कैटेगरी को बैंडविड्थ दिया हुआ है कि हमारा सिर्फ जूम पे ही बैंडविड्थ जाना चाहिए, तो जूम पे ही जाएगा। इसी तरह से लोग अपने ऑर्गेनाइजेशन में कोई पर्टिकुलर कोई एप्लीकेशंस ऐसे रहते हैं जिसको हाई बैंडविड्थ दे के रखते हैं कि ताकि हमारा क्रिटिकल एप्लीकेशंस ये डाउन ना हो, बाकी अदर एप्लीकेशन डाउन होते तो कोई इशू नहीं है। तो इस तरह से हम एच डी वैन क्रिएट करते हैं। और आप, आप चाहते हैं कि आप वैन फेल ओवर कैसे क्रिएट कर सकते हैं, तो उसके लिए भी है कि आप रूल में जाके आईएसपी चलिए, अगर आपने कोई रूल बने यहाँ पे एयरटेल जियो जो भी चाहिए गेटवे आप यहाँ पे दे सकते हैं, इजी वे में काम होगा। तो एच डी वैन का हम ये पॉलिसी, इसको भी हम इस तरह से यूज कर सकते हैं। किसी एप्लीकेशन को हम चाहते हैं डेडिकेटेड बैंडविड्थ देना, जैसे जीमेल हो गया, हॉटमेल हो गया, याहू हो गया, कि किसी कंपनी में ज्यादा मेल, मेल पे जिनको काम रहता है वो मेल के लिए डेडिकेटेड कर लेते हैं, जिनको यूट्यूब पे काम रहता है वो यूट्यूब को डेडिकेट कर लेते हैं। डिपेंड्स ऑन योर रिक्वायरमेंट, आप इस तरह से इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। मैंने तो जस्ट एक ऑप्शन बताया है, जरिया बताया कि कैसे करते हैं। आप इसको देख के अलग अलग तरीके से एज पर योर रिक्वायरमेंट आप इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। हाँ, किसी को कुछ प्रॉब्लम आता है तो वो मुझे कॉल कर सकता है, ईमेल, ईमेल कर सकता है, मैं उसके ईमेल कॉल का जरूर रिप्लाई करूंगा। सो गाइस, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।